जोहार दोस्तों, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आज की क्लास में मैं आप लोगों को practice set का भाग तीन कराने वाली हूँ और ये जो सीरीज चल रहा है तो उसका ही ये तीसरा क्लास है। तो इसमें मैं जेपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा के द्वितीय प्रश्न पत्र के सिलेबस के आधार पर मैंने क्वेश्चन आंसर तैयार किया है और कोशिश कर रही हूँ कि आसान शब्दों में आपको समझाने की और बहुत सारी चीज़ों को आप लोगों को बताने की। इसी प्रयास में हम लोग आगे बढ़ते हुए कुछ आज क्वेश्चन आंसर करेंगे जो कि CNT और एक्ट और SPT एक्ट से होगा। यहाँ से पांच पांच प्रश्न ऐसे होंगे जो आप लोगों से पूछे जाएंगे आप लोगों के एग्जामिनेशन में। अब देखिए, आप सभी जो हैं CNT एक्ट को लेकर के बहुत ज़्यादा खौफ ज़्यादा हो रहते हैं कि नहीं समझ में आ रहा है। तो मैं कोशिश ये करूँगी कि प्रश्न उत्तर के माध्यम से आप लोगों को, को समझाने की, समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत टफ नहीं है। समझ लेने के बाद आप धारा 179 में क्या कहा गया, धारा 208 में क्या कहा गया है CNT एक्ट के, समझ लीजिएगा तो आप लोगों को आसान हो जाएगा याद करना। जैसे आप लोग संविधान के अनुच्छेद याद कर लेते हैं, उतने सारे अनुच्छेद रहते हैं आप याद कर लेते हैं, उसी तरीके से ये भी है आर्टिकल्स की तरह आप सब आर्टिकल को याद कर लेते हैं तो ये भी याद हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और लेते हैं आज का पहला प्रश्न। और आप सभी जो मेरे स्वास्थ्य के बारे में पूछते हैं तो उसकी भी चर्चा मैं करते रहूँगी। संक्रमण को मैं किस तरीके से कैरी कर रही हूँ और किस तरफ मेरा स्वास्थ्य जा रहा है, वो सारी चीज़ें भी मेरे बेटा के हेल्थ के बारे में भी आप लोग लगातार मुझसे पूछ रहे हैं, उसके बारे में भी। और आप लोगों को बहुत चिंता है कि मेरा वेट भी गेन हो रहा है, तो इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल चलिए हम लोग आज का पहला प्रश्न लेते हैं। आज का पहला प्रश्न जो है वो धारा 179 से है, CNT एक्ट के धारा 179 से। तो धारा 179 के अंतर्गत रैयत को पट्टा देने के आदेश के बावजूद कितने माह तक भूस्वामी के द्वारा पट्टा नहीं दिए जाने पर उपायुक्त अपने हस्ताक्षर से उसको पट्टा दे सकता है? तो ये प्रश्न है जो कि छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के धारा 179 से संबंधित है। अब 179 में कहा क्या गया है? ये कहा गया है कि मान लीजिए कोई रैयत है, अब कोई रैयत को आदेश दिया गया है कि भूस्वामी उसको पट्टा देगा, मतलब रैयत मतलब रैयत को भूस्वामी को पट्टा देने का आदेश दिया गया है और भूस्वामी जो है उस पट्टे को तीन माह तक रैयत को नहीं देता है आदेश होने के बावजूद भी, तो उपायुक्त जो होते हैं उनको ये अधिकार होता है कि वो अपने हस्ताक्षर करके रैयत को पट्टा दे दें। तो यही कहा गया है 179 में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कितने माह तक भूस्वामी जो है अगर आदेश होने के बाद भी वो रैयत को पट्टा नहीं देता है तो उपायुक्त के ये अधिकार हैं। तो ये हो जाएगा तीन माह तक। मान लीजिए कि अगर कोई रैयत है, अगर आदेश आया है कि उसको पट्टा देना है और वो स्वामी उसको तीन माह तक लगातार अगर वो पट्टा नहीं देता है तो फिर उपायुक्त का ये विशेषाधिकार होता है कि वो अपना हस्ताक्षर करेगा और फिर वो पट्टा जो है रैयत को दे देगा। यह प्रश्न आप लोगों से ऐसे भी पूछा जा सकता है कि धारा 179 के अंतर्गत रैयत को पट्टा देने के आदेश के बावजूद तीन माह तक भूस्वामी के द्वारा पट्टा नहीं दिए जाने पर रैयत को किसको ये अधिकार है कि वो अपने हस्ताक्षर से रैयत को पट्टा दे सकता है? तो ये हो जाएगा उपायुक्त को ये अधिकार होता है कि वो अपने हस्ताक्षर से रैयत को पट्टा दे सकता है। तो दो तीन तरीके से ये प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं और ये धारा 179 से ही संबंधित है। और आप सभी पूछते हैं कि कौन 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 सी धाराएँ इंपॉर्टेंट होती हैं, तो सभी धाराओं को आपको पढ़ना है और जिन जिन धाराओं में यदि किसी सजा का वर्णन है वो, यदि लगान कितना लगाया जाता है वो, कितना प्रतिशत लगान लगता है वो, या फिर कितने माह का, कहीं माह का कोई मेंशन है, कोई दिन तिथि, ये सभी चीज़ का मेंशन है, तो वो सारे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मैं आपको इसी क्रम में जो संशोधन हुआ है 2016 में और CNT act में, तो उसके बारे में भी मैं आप लोगों को कराऊँगी कि कौन-कौन से संशोधन हुए हैं, क्योंकि वहाँ से एक ना एक प्रश्न जरूर आप लोगों से पूछा जाएगा। तो अब चलिए, एक पहला प्रश्न तो आप लोगों ने जाना, समझा और याद भी हो गया कि धारा 179 में क्या कहा गया है। अब हम लोग लेते हैं अगला प्रश्न। अब अगला प्रश्न जो है वो भी CNT act का ही है। CNT act Chotanagpur काश्तकारी अधिनियम 1908। मेरे बहुत सारे मित्र हैं जो अलग-अलग राज्यों से अब जुड़ रहे हैं, ताकि उन्होंने भी जेपीएससी का फॉर्म भर रखा है, बीपीएससी का उन्होंने एग्जाम दे लिया, हो सकता है रिजल्ट भी उनके प्रीलिम्स के आ गए, लेकिन वो लोग जेपीएससी के लिए भी प्रयासरत हैं। यूपी यूपी के भी जो कुछ लोग हैं जो जेपीएससी के फॉर्म भरे हैं और लगभग साढ़े पाँच लाख के करीब में फॉर्म गिरे हैं। तो इतने सारे फॉर्म भरे हैं अलग-अलग राज्यों के लोग। तो झारखंड को आप जब तक नहीं जानिएगा, जब तक झारखंड को समझिएगा नहीं, तब तक आप झारखंड में अधिकारी बनने के सपने जो हैं वो नहीं देख सकते हैं। इसीलिए झारखंड में जितने भी भूमि संबंधित कानून हैं, अधिनियम बनाए गए हैं, वो सब आपको पढ़ने हैं और ये सभी आपको याद करने हैं। 10 से बारह बारह प्रश्न तो कम से कम आप लोगों से पूछे जाएंगे ही जाएंगे और बहुत एक एक प्रश्न जो है वो आप लोगों को एग्ज़ाम क्लियर कराने में आप लोगों का मदद करेगा। कंपटीशन थोड़ा टफ होने वाला है, मैं डरा नहीं रही हूँ, मैं आपको हकीकत से वाकिफ़ करा रही हूँ। कंपटीशन टफ है। मेरे बहुत सारे मित्र हैं जो झारखंड से हैं और लगभग पिछले चार साल से पाँच साल से वो लोग तैयारी लगातार कर रहे हैं। तो उनकी तैयारी जो है, मैं ऐसा नहीं कहती कि उनकी बेस्ट होगी, अगर आप दो चार महीने में कर रहे हैं तो आपकी नहीं होगी, लेकिन इस दौड़ में आपको भी शामिल होना है और क्लियर करने हैं एग्जामिनेशन को, ठीक है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप सभी जो हैं झारखंड को जानिए। झारखंड में जितने सारे टॉपिक दिए हैं वो सब आप अच्छे से पढ़िए सिलेबस के अकॉर्डिंग।
यही शॉर्टकट है। और आप सब जो पूछते हैं कि जल्दीबाजी में कैसे तैयारी करनी है, सिलेबस को जितना फास्ट आप सभी जो हैं पढ़ेंगे उतना ही जल्दी आपकी अच्छी तैयारी हो जाएगी। पूरे सिलेबस को कवर करने की कोशिश कीजिए। और हम लोग तो प्रयासरत हैं ही, ठीक है? किसी चीज़ पर डिपेंड नहीं हो जाना है, अपनी तैयारियों में हेल्प लेना है लोगों की। मेरी हेल्प लीजिए, इंस्टीट्यूट की हेल्प लीजिए, किताबों की हेल्प लीजिए, दूसरे चैनल्स की हेल्प लीजिए, तो हेल्प लीजिए, ना कि डिपेंड हो जाइए। चलिए लेते हैं अगला प्रश्न जो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम से संबंधित है। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है कि CNT एक्ट के किस धारा के आधार पे इस अधिनियम के अधीन उपायुक्त के द्वारा पारित डिक्री जोत मुद्दे लगान के बकाये के लिए डिक्रीदार इसी जोत की बिक्री के लिए आवेदन कर सकेगा और इसे बेची जा सकेगी। तो ये किस धारा में कहा गया है? तो ये धारा 208 में कहा गया। अब थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखते हैं क्या कहा जा रहा है धारा 208 में। अब डिक्री जो है एक शब्द है, आसान, बहुत ही आसान व्यवहारिक अगर हम बोलचाल की भाषा में हम लोग देखें तो एक आदेश होता है, एक आज्ञा होती है डिक्री। लेकिन अगर हम लोग इसको अ, किताबी भाषा या कार्यालयी भाषा या फिर कानूनी भाषा में हम लोग जाते हैं तो उसके बहुत सारे मतलब निकलते हैं और बहुत ही टफ होते हैं। हम लोग सिंपल व्यवहार में ही हम लोग जानते हैं कि आदेश। तो अब देखिए ये दो धारा 208 जो है उसके आधार पर, CNT एक्ट के धारा 208 के आधार पर इस अधिनियम के अधीन जो सी एन छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम है उसके अधीन उपायुक्त के द्वारा पारित आदेश, डिक्री हम लोग नहीं बोलेंगे, आदेश, उपायुक्त के द्वारा अगर कोई आदेश पारित होता है जो कि लगान बकाये के मुद्दे पर होता है, लगान का अगर बकाया है तो उस पर आधारित है, तो जो डिक्रीदार होगा इसी जोत की बिक्री के लिए आवेदन कर सकेगा। जो जोत है, जो मतलब जोत क्या होता है, भूमि, तो जो भूमि है उसको उसके बिक्री के लिए वो आवेदन करेगा ताकि वो लगान को चुकता हो सके और इसे बेची जा सकेगी। तो ये किस में कहा गया है? तो ये धारा 208 में कहा गया है। तो यही है छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम का 208 कहा गया है, 208 में। अब अगला जो प्रश्न है वो भी छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम से है। अब इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें लगान से संबंधित बातें हैं। अब आपको मैं आपको बताऊंगी, देखिए CNT एक्ट की धारा 215 के आधार पे कौन सा धारा है, तो ये धारा 215 है। 215 के आधार पे उपायुक्त के आदेश के विरुद्ध अपील न्यायिक उपायुक्त के पास की जाएगी। मान लीजिए उपायुक्त ने कोई आदेश दिया और उसके आदेश के विरुद्ध कहाँ पर आप अपील करेंगे, तो न्यायिक उपायुक्त के पास अपील किया जा सकेगा। धारा 215 के बारे में कहा जा रहा है, दो सौ धारा 215 में ये दिया हुआ है कि उपायुक्त के आदेश के विरुद्ध अपील न्यायिक उपायुक्त के पास की जाएगी। किसके पास, ये यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे, इसीलिए मैं आपको समझा रही हूँ। धा जाएगी। धारा 215 के अधीन अपन, अपनों की परिसीमा कितने दिनों के, आ, ये यहाँ गलत लिखा हुआ है, अपीलों होगा यहाँ पर, अपीलों की परिसीमा, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। धारा 215 के अधीन अपीलों की परिसीमा कितने दिनों के अंदर की जानी है? मैंने आपको बताया कि वो सारे धाराएँ इंपॉर्टेंट है जिसमें डेट दिया हो, दिन दिया हो, वर्ष दिया हो, माह दिया हो, वो सारे इंपॉर्टेंट हैं। तो ये इसीलिए मैंने इस इस प्रश्न को लिया है। तो कितने दिनों के अंदर अपील की जानी है? तो 30 दिनों के अंदर अपील जो है वो की जानी है। तो एक बार और मैं आपको अच्छे से समझा दूँ इस धारा के बारे में। देखिए अभी तो मैंने सिर्फ प्रश्न को आंसर दिया है। CNT एक्ट के धारा 215 के आधार पर उपायुक्त के आदेश के विरुद्ध अपील न्यायिक उपायुक्त के पास जाएगी और धारा 215 के अधीन अपील की परिसीमा जो होगी वो 30 दिनों के अंदर की जानी चाहिए। तो जो अपील होगी आप 30 दिनों के अंदर करनी है, इसकी एक सीमा बना दी गई है। आप 30 दिनों में उपायुक्त के आदेश के विरुद्ध अगर आप न्यायिक उपायुक्त के पास अपील करते हैं तो 30 दिनों के अंदर आपको अपील कर देनी है। तो ये किसमें कहा गया है? तो ये धारा 215 में, तो ये पहला वाला जो लाइन है वो 215 में कहा गया है, लेकिन ये जो दूसरा लाइन है यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, तो ये कहा गया है धारा 216 में। धारा 216 में क्या दिया हुआ है, मैं आपको धारा भी याद करा दे रही हूँ। धारा 216 में दिया है कि धारा 215 के अधीन अपीलों की परिसीमा 30 दिनों के अंदर की जानी चाहिए। ये धारा 216 में वर्णन है। तो ये आपने जाना, आपने कितनी धाराओं को जाना, धारा 179 जाना आपने, अब धारा 208 जाना आपने, धारा टू, 215 जाना और आपने धारा 216 जाना। चार धाराओं के बारे में आप लोगों का क्लियर हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न जो है वो भी CNT एक्ट से ही संबंधित है और धारा 178 के क से। अब इसमें क्या दिया हुआ है तो चलिए अब हम लोग इसको जानते हैं। CNT एक्ट की धारा 178 के क के आधार पे किसी अनाधिभोगी रैयत जिसको भूमि से बेदखल करने का आदेश दिया गया हो, बेदखली के आदेश के पूर्व की उपजाए हुए फसल को काटने का हक किसे प्राप्त होगा? तो ये प्राप्त होगा रैयत को। अगर जो अनाधिभोगी रैयत है तो अगर उसको भूमि से बेदखल करने का आदेश पारित कर दिया गया है कि उनको भूमि से बेदखल कर देना है, तो जब बेदखली के आदेश के पहले अगर उन्होंने उपजाए हैं फसल को, अगर उन्होंने फसल को उपजाया है तो फसल काटने का अधिकार जो होगा वो किसको होगा? तो वो रैयत को होगा। और ये किस धारा में कहा गया है? तो ये धारा 178 के क में कहा गया है। तो आपको ये, ये पता चल गया कि वो जो फसल होगी, मान लीजिए कि बेदखली, मैं अनाधिभोगी रैयत हूँ और मैंने आप लोगों को सी एन टी एक्ट वाले क्लास में बताया कि अनाधिभोगी रैयत किसको कहते हैं। अब मैं अनाधिभोगी रैयत हूँ, मैंने किसी के खेत में फसल बोया है और मुझे उस खेत से बेदखली के आदेश आ गए हैं तो उस फसल को काटने का, बेदखली के आदेश आने के पहले मान लीजिए मैंने उसमें फसल उपजाए हैं तो उसको काटने का अधिकार जो होगा वो मेरा होगा, ठीक है, रैयत का होगा। तो यही चीज़ कहा गया है सी एन टी एक्ट के धारा 178 के क में। तो ये भी आपने जाना 178 के क को क्या के बारे में। और अब तो आपको लोग, आप लोगों को आसान लग रही होगी सी एन टी एक्ट। और देखिए, और आप सभी जो मेरे स्वास्थ्य के बारे में पूछ रहे हैं तो मैं उसकी भी चर्चा आप थोड़ा देर के बाद मैं करूँगी। फ़िलहाल अभी हम लोग इसको जानते हैं। और आप सबकी बहुत ज़्यादा चिंता है कि मेरा जो हेल्थ मतलब वेट है वो भी गेन कर रहा है, तो उसकी भी चर्चा मैं करूँगी कि सच में ये है या फिर आपको ऐसा लग रहा है या फिर मेरी लाइफस्टाइल अभी क्या चेंजेस हुई है, तो उन सब के बारे में। चलिए हम लोग टॉपिक पे आते हैं और हम लोग जानते हैं अब अगला क्या है, किस सी एन टी एक्ट से प्रश्न है या एस पी टी एक्ट से प्रश्न है, अब हम लोग इसको देखते हैं। तो अगला जो प्रश्न है, देखिए अगला प्रश्न है, ये भी सी एन टी एक्ट से है, पांच प्रश्न आने हैं सी एन टी एक्ट से, तो पांच प्रश्नों को मैंने यहाँ शामिल किया है। अब देखिए छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा अंठावन के तहत, कौन से धारा, तो धारा अंठावन सी एन टी एक्ट 1908 की धारा अंठावन के तहत बकाया लगान पर अधिकतम कितने प्रतिशत वार्षिक की दर से साधारण ब्याज आ, लिया जाएगा, साधारण ब्याज प्रस्तावित है, कितना प्रतिशत आप लोगों को साधारण ब्याज के दर पे लगान देना होगा अगर मान लीजिए आपने लगान चुकता नहीं किया है। फिर से एक बार मैं आपको बताऊंगी, इसको क्लियर करूंगी तो, लेकिन लगान का प्रतिशत मैं आपको, ब्याज का प्रतिशत मैं आपको बता देती हूँ, ये है छः दशमलव दो पाँच प्रतिशत वार्षिक दर की, वार्षिक दर से साधारण ब्याज ये लगेगा आपको। थोड़ा सा अब हम लोग इस धारा 58 को जानते हैं, सी एन टी एक्ट की धारा 58 को। इसमें दिया हुआ है धारा अंठावन में कि किसी वर्ष का लगान का भुगतान अगर नहीं किया गया है, अगर मान लीजिए किसी वर्ष में मैं रैयत हूँ और मैंने लगान का भुगतान नहीं किया है किसी वर्ष में, तो प्रति वर्ष अधिक से अधिक, हर वर्ष अधिक से अधिक छः दशमलव दो पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज लगेगा। लेकिन अगले किसी वर्ष में, मान लीजिए मैंने दो तीन साल तक नहीं दिया है और अगले ही किसी वर्ष में मैंने सारा लगान का भुगतान, मैंने जितना भी बच बकाया था मेरा, और सारा भुगतान मैंने एक ही बार अगर कर दिया, तो एक ही बार करने की स्थिति में ब्याज जो होगा वो तीन प्रतिशत से ज़्यादा नहीं लगेगा। ऐसा नहीं है आप लोगों से साढ़े छः छः दशमलव दो पाँच प्रतिशत लिए जाएंगे, ऐसा नहीं होगा, तीन प्रतिशत से अधिक नहीं लगेगा अगर सारे लगान जो है आप एक ही बार भुगतान कर देते हैं।
तो फिर ऐसे, ऐसी परिस्थिति में तो आपने ब्याज प्रतिशत के बारे में भी जाना। और देखिए जिस जिस धारा में इन सारे ये इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है शामिल हैं, जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं वहाँ से मैंने क्वेश्चन को तैयार किया है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना था कि कितने प्रतिशत आप लोगों से लिया जाएगा ब्याज अगर लगान का भुगतान नहीं करते हैं तो, और किसको लगान देना है किसको लगान नहीं देना है, वो सारी चीज़ें CNT act में मैंने आप लोगों को पढ़ा रखी है। टेलीग्राम वाले ग्रुप से जुड़ जाइए, स्टडी विद Smriti JPSC, वहाँ पर मैं CNT act के सारे क्लासेज जो हैं मैं वहाँ सेंड कर दूंगी। आप सारे क्लास को देख लीजिए, CNT act के पीडीएफ भी मैं वहाँ शेयर कर दूंगी, पूरा CNT act पढ़ लीजिए। अब देखिए अगला प्रश्न भी CNT act से ही है, एक अधिक हो गया प्रश्न, चलिए कोई बात नहीं, आप लोगों की जानकारी भी अधिक हो जाएगी। CNT act के किस धारा में यह प्रावधान है कि कोई भी भूमि जो चारागाह या गोचर के रूप में अभिलेखित हो, किसी भी व्यक्ति के द्वारा चराई से भिन्न उद्देश्य के लिए बंदोबस्त नहीं किया जाएगा। तो ऐसा धारा अड़तीस में कहा गया है। मान लीजिए कि अगर छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के धारा अड़तीस में कहा गया है, ऐसा प्रावधान किया गया है कि कोई अगर भूमि है, अगर उसको चारागाह या गोचर के रूप में अभिलिखित हो कि वो चारागाह के लिए ही है वो भूमि, अगर वो ऐसा कहा गया है तो कोई भी व्यक्ति के द्वारा चराई से भिन्न, मतलब चराई से भिन्न बंदोबस्त नहीं किया जाएगा। वहाँ चराई ही का काम होगा, ऐसा नहीं कि वहाँ आप खेती कर लीजिए, वहाँ पीट के बट्टे बैठा लीजिए, यहाँ वहाँ घर बना लीजिए, वहाँ दुकान खोल लीजिए, ऐसा नहीं होगा। वो चराई के लिए अगर है, अगर अभिलिखित है चराई के लिए, तो वो चराई के लिए ही होगा, किसी अन्य कार्यों के लिए उसको बंदोबस्त नहीं किया जाएगा, उसको अन्य कार्यों के लिए उसका सेटलमेंट नहीं होगा, ऐसा धारा अड़तीस में कहा गया है। अब अगला प्रश्न जो है वो SPT act से है। SPT act धारा अड़तीस के आधार पे कहा गया है कि श्मशान, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए, बस एक चीज़ है जो मुझे चेक करने हैं तो मैं देख लेती हूँ उसके बाद। एक मिनट रुक जाइएगा आप लोग। आप सभी बहुत चिंतित हैं मेरे स्वास्थ्य को लेकर के, तो मैं जो आ, आ, मेरा जो हेल्थ है ना, आज सुबह में तो इतना ज़्यादा ख़राब था कि मुझे नहीं लग रहा था कि आज मैं क्लास ले पाऊँगी। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले सो के जब मैं उठी तो गर्म पानी का मैंने कुल्ला किया, थोड़ा सा रिलीफ हुआ तो मैंने तुरंत स्टीम लिया, और स्टीम लेने के बाद मैंने जो ज़रूरी दवाइयाँ हैं तो उसको खाने के पहले मैंने एक गिलास नींबू पानी भी मैंने पिया है, और उसके बाद मैंने दवाइयाँ सारी ली, और फिर थोड़ा सा मुझे मेरा जो लगा कि हाँ मैं अब क्लास ले पाऊँगी, तो सबसे पहले मैं यूट्यूब के लिए ही क्लास ले रही हूँ, फिर थोड़ी देर के बाद मैं कोर्स के लिए भी क्लास लूँगी, और उसके बाद फिर मेरा वही दिनचर्या, खाना नाश्ता। और बेटा का तबीयत मेरा थोड़ा ज़्यादा ख़राब है। बेटा का क्या है कि वो उनका है वो सर्दी और खांसी थोड़ी तेज़ है उनकी।
हाँ, एक मिनट, जो मुझे प्रॉब्लम थी यहाँ पे जो ये CNT एक्ट नहीं होगा, यहाँ पर SPT एक्ट होगा। मुझे यही लग रहा था कि अरे ये प्रावधान तो SPT एक्ट में है, तो यहाँ CNT एक्ट कैसे है, तो वही मैं चेक कर रही थी। ये SCNT एक्ट नहीं होगा यहाँ, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा SPT एक्ट। ये टाइपिंग का एरर है। कल के क्लास में भी एक टाइपिंग एरर हुआ था। सरहुल जो पर्व है वो चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है और वहाँ कृष्ण पक्ष लिख दिया जाता। बहुत बार ऐसा होता है कि मेरे, मुझे भी अब, अब ध्यान में भी नहीं था कि यहाँ क्या है, मैंने सोचा कि नहीं यहाँ लिखा है तो ऐसा ही होगा, लेकिन कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। मुझे भी तो अब मुझे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं रहा था, हो सकता है तो वहाँ पर शुक्ल पक्ष आप नोट कर लेंगे। और संथाल जनजाति में बाहा होगा, वहाँ पे गलती से टाइप हो गया था बा, बाहा परब बोलते हैं सरहुल को, और शुक्ल पक्ष के एकादशी, शुक्ल चैत माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ CNT एक्ट नहीं होगा, यहाँ SPT एक्ट होगा। सिंपल, ये माइनर मिस्टेक नहीं था, बड़ा मिस्टेक था, इसीलिए मैंने इसको चेक कर लिया है कि क्या है। और आप मेरे हेल्थ के बारे में भी इस बारे इस बीच में जान गए होंगे। और आप सबका इतना ज़्यादा प्यार है और इतना साथ है तो जल्द ही मैं स्वस्थ हो जाऊंगी। और वेट थोड़ा मेरा गेन हो रहा है, अब किस वजह से हो रहा है, हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा समय मैं सो ही रहती हूँ, तो हो सकता है इस वजह से भी हो। और खाना पीना, बाहर तो जाना बिल्कुल भी नहीं है, ना वॉकिंग है, ना जिम है, ना कुछ है, तो ये भी एक है समस्या आ रही है कि मैं ज़्यादा मेरा वॉक नहीं हो पा रहा, कि घर में ही काम बहुत है, फिर भी काम करते करते मैं इतनी थक भी जाती हूँ, दवा भी बहुत अजीब अलग अलग तरह का चल रहा है, तो जिससे नींद मुझे बहुत आती है। तो उस सोने के बाद जो स्वेलिंग हो जाता है ना, क्योंकि आप दवा खा के सोए होते हैं, तो स्वेलिंग उसके वजह से भी पूरा ये स्वेल हो गया है मेरा बॉडी जो होता है ना वो स्वेल हो रहा है। अब किसका साइड इफ़ेक्ट है क्या है, अब थोड़ा स्वस्थ हो जाती हूँ उसके बाद मैं देखती हूँ, और आप लोगों की बातों पे ज़रूर ध्यान रखूँगी। और वैसे जो मेरा फेस भी है ना थोड़ा चब्बी चिक्स, ठीक है, तो आप ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिए, वेट भी मैं कम कर लूँगी बहुत ही जल्दी। थोड़ा स्वस्थ हो जाऊँ, थोड़ा बाहर जाने लगूँ, सोसाइटी में तो निकल नहीं रही। अब चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, छोड़िए इन सब बातों को, बातें बहुत सारी होंगी, किसी दिन हम लोग लाइव क्लास में कर लेंगे। अब देखिए क्या है, SPT एक्ट की धारा 34 के आधार पे यदि जाहिर थान, श्मशान या कब्रिस्तान की भूमि उपायुक्त, मतलब कब्रिस्तान की भूमि, देखिए SPT एक्ट की धारा 34 के आधार पर यदि जाहिर थान, श्मशान और कब्रिस्तान की भूमि, ओहो, अच्छा इस क्वेश्चन को आप रहने दीजिए, अगला क्वेश्चन लेते हैं।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसी विनिमय के अंतर्गत संथाल परगना में पंद्रह वर्षों के लिए लगान निर्धारित होता है तो कौन से विनिमय के अंतर्गत SPT act से संबंधित है यह प्रश्न? निम्न में से किस विनिमय के अंतर्गत संथाल परगना में पंद्रह वर्षों के लिए लगान जो है वो निर्धारित किया जाता है? तो ये हो जाता है संथाल परगना लगान विनिमय 1876 के तहत पंद्रह वर्षों के लिए लगान जो है वो निर्धारित कर दिया जाता है। एक प्रश्न मैंने छोड़ा है, जैसे मैंने कल संथाल परगना वाला, देखिए आप जब लिखते हैं खुद से तो उसमें एरर बहुत कम होता है, लेकिन जहां वो टाइपिंग के लिए जाता है उसमें एरर ही एरर हो जाते हैं। मैंने अभी तो प्रूफ रीडिंग सारा हो रहा है, तो प्रूफ रीडिंग होने के बाद सारे चीज़ को क्लियर करके आप लोगों को ये मिल जाएगा। अब देखिए मैं बता दूंगी कि आपको ये इसके कैसे मिलेंगे। अभी सारे के प्रूफ रीडिंग चल रहे हैं, अभी मैं भी चेक कर, कर रही हूँ और जो जहाँ जहाँ मुझे ऐसा लग रहा है तो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया। अब देखिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 से किसे नवाजा गया है? तो जो राष्ट्रीय, अब करंट अफेयर से कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 से नवाजा गया है वोल्टास लिमिटेड को। किसको? तो जो वोल्टास लिमिटेड है उनको राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 से नवाजा गया है। अगला जो प्रश्न है वो है कि झारखंड में किसे कोरोना का पहला टीका लगा? कोरोना का टीकाकरण शुरू हो गया है और कोरोना का पहला टीका झारखंड में लगा मरियम गुड़िया को। अब कौन है ये मरियम गुड़िया, चलिए हम लोग थोड़ा सा इनके बारे में डिटेल में जानें। तो रांची सदर अस्पताल के नर्सरी नानी सफाई कर, मतलब अस्पताल की आ, सफाई कर्मी है मरियम गुड़िया, इनको कोरोना का पहला टीका लगाया गया और इसी के साथ राज्य भर में टीकाकरण की शुरुआत हो गई। पहला टीका Covishield Serum Institute of Pune के द्वारा निर्मित किया गया। कोविड जो पहला टीका लगना शुरू हो गया था जिसका नाम था कोविशील्ड, तो वो पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे के द्वारा इसको बनाया गया था और यही टीका मरियम गुड़िया को भी लगा है, जो कि रांची सदर, रांची सदर अस्पताल की सफाई कर्मी है। अगला जो प्रश्न है वो है सुमति कुमारी का चयन 2022 के senior national Asian football cup के लिए हुआ है। सुमति का संबंध झारखंड के किस जिले से है? तो जो सुमति कुमारी है जिनका चयन 2020 के senior national Asian football cup के लिए हुआ है, तो सुमति का संबंध है गुमला जिला से। किस जिला से है? तो गुमला जिला से। देखिए खेल और खिलाड़ियों से भी प्रश्न पूछा जाएगा। झारखंड के प्रमुख व्यक्तित्व में ये तो शामिल हैं ही, साथ ही साथ खेल खिलाड़ियों से भी प्रश्न पूछे जाएंगे और करंट अफेयर्स का भी ये भाग है। तो आप तीनों में इसको लेकर के चलेगा, खेल, पुरस्कार, साहित्य, योजना, ये सारे से प्रश्न अगर करंट अफेयर्स में भी हैं तो समझिए कि और जो अदर टॉपिक जो अलग से आपको पढ़ने हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग तो उसमें भी है, तो सब पे विशेष फोकस रखिएगा। तो अब ये सुमति कुमारी जो है वो गुमला से संबंधित है, थोड़ा सा हम लोग इनके बारे में और डिटेल में जानते हैं। देखिए गुमला की फुटबॉल खिलाड़ी हैं, कौन से खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। फुटबॉल खिलाड़ी सुमति कुमारी कितने वर्ष की हैं? तो सत्रह वर्ष की हैं। इनका चयन 2022 में होने वाले senior national एशियन कप के लिए हुआ है। ये अब गोवा में ट्रेनिंग सेंटर में, गोवा के ट्रेनिंग सेंटर में अब ये ट्रेनिंग लेंगी। कल मेरे बहुत सारे मित्र हैं जो पूछ रहे थे कि अब आप क्लास डिजिटल बोर्ड में ही लीजिएगा, तो हाँ, मैं अब डिजिटल बोर्ड पर ही क्लास लूँगी। और ये जो कल का कल क्या हुआ था कि कल मैं क्लासेस ले रही थी ले रही थी और पता नहीं अचानक से क्लास डिस्कनेक्ट हो गया। मैंने क्लास लंबा लिया था लेकिन आपको सिर्फ तेरह मिनट के क्लास गए थे, तो पता नहीं क्यों डिस्कनेक्ट हो गया था। तो मैंने आज टेक्निकल टीम से बात की तो पता चला कि स्टोरेज मेरे ये जो सिस्टम है इसका फुल हो गया था, तो मैंने आज स्टोरेज खाली किया है। देखती हूँ कि कल वाला अगर प्रॉब्लम नहीं आता है फिर से तो ये क्लासेस आपको पूरा मिलेंगे। अब देखिए, झारखंड के किस रेसलर ने कॉन्टिनेंटल रेसलिंग इंटरटेनमेंट ने नेशनल चैंपियनशिप का खिताब जीता? तो शिवम चंद्रा ने, शिवम चंद्रा जो कि रेसलर हैं, वो कॉन्टिनेंटल रेसलिंग इंटरटेनमेंट के नेशनल चैंपियनशिप का इन्होंने खिताब जीता है। ये शिवम चंद्रा जो है ये रांची के रहने वाले हैं और रेसलिंग इंटरटेनमेंट की नेशनल चैंपियन चैंपियनशिप में इन्होंने खिताब जीता है। शिवम झारखंड के पहले प्रोफेशनल रेसलर हैं और जिन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर चैंपियनशिप को जीता है। ग्रेट खली की एकेडमी में ये ट्रेनिंग ले रहे हैं शिवम चंद्रा। तो आप सभी से ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि शिवम चंद्रा का संबंध किस खेल से है, तो ये रेसलर हैं। अगला प्रश्न है कि झारखंड राज्य के नए निर्वाचन आयुक्त कौन होंगे, कौन है? तो झारखंड राज्य के नए निर्वाचन आयुक्त हैं डॉक्टर डी के तिवारी। ये झारखंड के मुख्य सचिव भी रह चुके हैं। पूर्व मुख्य सचिव डॉक्टर डी के तिवारी झारखंड के नए निर्वाचन आयुक्त इनको बना दिया गया है। और श्री तिवारी जो डी के तिवारी हैं वो उन्नीस सौ छियासी बैच के आईएफएस ऑफिसर हैं और 31 मार्च 2020 को इन्होंने मुख्य सचिव के पद से ये रिटायर हुए थे। 2020 में ये रिटायर हुए और इनको झारखंड का मुख्य सचिव भी बना दिया गया। उन्नीस सौ छियासी बैच के ये एक आईएएस अधिकारी हैं। अगला प्रश्न है कि डीवीसी का नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो डीवीसी का जो नया चेयरमैन बनाया गया है वो है राम राम नरेश सिंह और पावर ग्रिड के ईडी राम नरेश सिंह को डीवीसी का नया चेयरमैन बनाया गया है। और एनटीपीसी के कोरबा के सुपर थर्मल के जीएम रघुराम को डी डीवीसी का मेंबर टेक्निकल नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, ये पुरस्कार और सम्मान से है। तो ज्योति प्रकाश Smriti रंग मित्र सम्मान 2021 से किसको सम्मानित किया गया है? तो ज्योति प्रकाश Smriti रंग मित्र मित्र सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है चंद्रदेव सिंह को। थोड़ा सा हम लोग इसके डिटेल में भी देखें। भारतीय लोक कल्याण के सचिव हैं चंद्रदेव सिंह और स्वर्गीय ज्योति प्रकाश Smriti रंग मित्र सम्मान 2021 से इनको सम्मानित किया गया है। पिछले 20 वर्षों से झारखंड की कला और संस्कृति को संरक्षण और उनके संवर्धन के लिए इनके विशिष्ट योगदान को बढ़ावा देने के लिए उन्हें सम्मानित किया गया है। तो ये कौन है? तो चंद्रदेव सिंह है। झारखंड की कला और संस्कृति में इनका प्रमुख योगदान है। उनको संरक्षण देना, उनका संवर्धन देने के लिए इनकी बहुत अतुलनीय योगदान के लिए इनको ये सम्मान से सम्मानित किया गया है। कौन सा सम्मान है? स्वर्गीय ज्योति प्रकाश स्मृति रंगमित्र सम्मान 2021। और देखिए 2021 में जितने भी पुरस्कार और सम्मान मिले हैं, इसको मैंने एक जगह सारा लेकर के आए हैं, जो झारखंड के करंट अफेयर्स के मैगजीन के लिए भी होगा, तो मैं इसके भी क्लासेज आप लोगों को करा दूंगी। और जब मार्केट में आएगी मैगजीन, अभी तो उसका उसका भी सारा काम चल रहा है, और मैं चाहती हूँ कि अधिक से अधिक दिनों का करंट अफेयर जो है उसमें मैं समाहित करूँ, ताकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए रहे वो। देखिए तो उसी में मैंने कुछ पुरस्कार और सम्मान को मैंने एक जगह किया है, तो उसको भी मैं आप लोगों को करा दूंगी ताकि समय रहते आपकी तैयारी बेहतर हो जाए। और फिर जब मैगजीन जाएगा तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा। तो अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता सेनानी भैया राम, भैया इनका नाम है भैया राम मुंडा। अब देखिए एक बार प्रश्न आ गया था पोटो हो से, तो इसी तरीके के प्रश्न जो है आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। अब देखिए जो स्वतंत्रता सेनानी है जो है भैया राम मुंडा, इनकी 103वीं जयंती किस तिथि को मनाया गया? तो ये 11 जनवरी 2021 को इनको इनका 103वीं जयंती मनाया गया है। अब थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में देखें कौन है ये भैया राम मुंडा, स्वतंत्र जो स्वतंत्रता सेनानी है वो खूंटी के सुदूर सेलदा गांव में 11 जनवरी 1918 को भैया राम मुंडा का जन्म हुआ। किसका? तो भैया राम मुंडा का। <coughs> अधिक से अधिक मैं कोशिश कर रही हूँ आज क्लास में कुछ प्रश्नों को शामिल करने का, इसलिए थोड़ा सा फास्ट लेकर के चल रही हूँ। और अभी तुरंत, अभी देखिए दोपहर का समय है, लेकिन क्लास आपको इवनिंग में मिल जाएंगे। आ, मैं पहले क्लास इसलिए ले रही हूँ कि पता नहीं शाम रहते रहते तक मेरा तबीयत क्या रहे क्या नहीं रहे, लेकिन क्लासेस जब बन जाए समय पे ताकि आपको आ, ये मिल जाए। और थोड़ा वीकनेस तो बहुत ज़्यादा रहता है। अभी देखिए इतनी देर में खड़ी हो गई तो पीठ में थोड़ा दर्द होना शुरू हो गया, यहाँ दर्द होना शुरू हो गया, तो हाथ ऐसे ऐसे कर, मतलब कोई भी मूवमेंट में पेन होना शुरू हो जाता है ज़्यादा उठने बैठने पर भी। तो मन होता है मैं सो ही रहूँ, अब मुझे नींद आ रही है मैं सोने <laughs> जाऊँगी अभी, लेकिन बेटा को थोड़ा सा दवा ववा दे दूँ, थोड़ा सा उनको भी कुछ खाने पीने के लिए दे दूँ, उनको स्टीम दे दूँ, उनको थोड़ा गर्म पानी दे दूँ, फिर फिर मैं भी थोड़ा कुछ नाश्ता या कुछ खा खा पी के फिर मैं भी थोड़ा आराम करूँगी। अब देखिए ये कौन है भैया भैया राम मुंडा, अभी इनके बारे में लोग जाने। उन खूंटी के हैं ये। 1945 में असम विधानसभा चुनाव के साथ इन्होंने अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। असम विधानसभा चुनाव के साथ में इन्होंने अपनी राजनीतिक जीवन की शुरुआत 1945 में की। और राजनीति और 1950 से बावन में रांची जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बने थे। 1969 में कांग्रेस प्रत्याशी चयन समिति के ये सदस्य बने। 1967 में तमाड़ विधानसभा के ये विधायक बने। 1972 से 78 तक राज्यसभा के ये सदस्य रहे। 1972 में छोटानागपुर खादी ग्राम उद्योग संस्थान की इन्होंने स्थापना की।
उसके साथ साथ जो भैया जी हैं उन्होंने खादी ग्राम उद्योग संस्थान के आजीवन ये सदस्य रहे हैं। उनकी मुंडारी लोक कथाओं का संकलन 1961 में दड़ा जमान कड़ होड़ो कहानी को इसके नाम से प्रकाशित हुआ। स्वतंत्रता सेनानी तो रहे ही, साथ में लेखक भी ये थे। तो इनका मुंडारी लोक कथाओं का जो संकलन था 1961 में था, दड़ा जमा कन्होड़ो कहानी को, इस नाम से ये प्रकाशित हुई थी। और इन्होंने मुंडारी भाषा में गांधी जी की जीवनी पर भी पुस्तक लिखी है। तो इतनी सारी जानकारी आपको भैया जी के बारे में पता चले। और इनका 103वीं जयंती मनाया गया कब? तो 11 फरवरी, 11 फरवरी को, ठीक है, 11 जनवरी को, माफ कीजिएगा, 11 जनवरी को इनको इनकी 103वीं जयंती मनाई गई। तो आज की क्लास में आपने आ, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर को देखा। इसमें CNT act के बारे में भी आप लोगों को जानकारी हुई। जब CNT act को मैं समझाने की कोशिश करती हूँ तो मुझे ऐसा नहीं, मुझे मैं चाहती हूँ आपको समझा देना, तो हो सकता है कि कुछ बात जो होंगे वो बार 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 मैं रिपीट करती हूँ ताकि आप लोगों को एकदम अच्छे से समझ में आ जाए हर एक धारा के बारे में। मेरा जो हेल्थ है वो कभी कभी मेरे काम में मेरा हेल्प नहीं, मतलब मेरा साथ नहीं देता है और हमेशा ऐसा लगता है कि मैं नहीं कर पाऊँगी इस चीज़ को, लेकिन एक प्रयास करती हूँ कि कहीं हो जाए। इसी प्रयास में मैं क्लासेस कराती हूँ, बनाती हूँ और भगवान की दया से और आप लोगों का इतना सारा प्यार है कि मैं ले पा रही हूँ इस परिस्थिति में भी। और आप सभी का ऐसे ही प्यार और दुआ रहा तो जल्द से जल्द हम लोग स्वस्थ हो जाएंगे, मैं और मेरा बेटा। बेटा के लिए थोड़ा सा बहुत ज़्यादा थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा चिंतित रहती हूँ, लेकिन पॉजिटिव वे में हूँ कि बहुत ही जल्द मैं इतना केयर करूँगी उसका कि जल्द से जल्द वो भी स्वस्थ हो जाए और मतलब एक आम जीवन हम लोग जीने लगें। और एक <laughs> जो लाइफ मैं अभी तक जीते आ रही थी उस लाइफ को बहुत मिस कर रही हूँ, लेकिन जल्द से जल्द स्वस्थ होने के लिए ज़रूरी है और संक्रमण फैले नहीं इसके लिए भी ज़रूरी है कि हम लोग एक जगह पर स्थिर रहें, कहीं हम लोग बाहर नहीं जाते हैं। और सरकार जो है, बिहार सरकार की तरफ से टाइम टू टाइम चेकअप के लिए वो लोग आते हैं, मेरी हम लोगों की हालचाल भी पूछते हैं और कौन-कौन सी दवा हम लोग ले रहे हैं उसके बारे में भी उनको जान वो जानकारी लेते हैं और कब टेस्ट कराना है वो सब भी वो जानकारी लेकर के जाते हैं। तो बिहार सरकार को भी बहुत बहुत धन्यवाद। कितने कॉन्शियस हैं वो लोग इस संक्रमण को लेकर के, तो ये मुझे फील हो रहा है, मुझे पता चल रहा है और मैं इसको मतलब देख रही हूँ कि हाँ सरकार जो है बहुत ज़्यादा, क्योंकि सरकार की तरफ से चेकअप करने के लिए भी आया, सरकार की तरफ से दवा के लिए भी आया, सरकार की तरफ से स्क्रीनिंग भी होती रहती है हमेशा कि क्या चल रहा है इन लोगों को, का ये लोग स्वस्थ हैं कि नहीं। तो ये बड़ी बात है। आप सरकार जो है अगर इतना रख रही है ख्याल, तो हम लोगों को भी अपने समाज का ख्याल जो है रखना चाहिए कि हमारी वजह से किसी और को संक्रमण ना फैले। तो हम लोग जो हैं, हम लोग घर में ही रहते हैं, बाहर कम ना, मतलब आप हम लोगों को कोई अभी तक बाहर, जब से मुझे पता चला कि मैं संक्रमित हूँ, तब से रिकॉर्ड है कि कोई हम लोगों को बाहर देखा होगा, हम लोग बाहर निकलते ही नहीं हैं। अगर कभी हम लोगों के हेल्प के लिए कोई सामान आती है, दवा आता है, या मैं जो नीचे सोसाइटी से कुछ मंगवाती हूँ, या कोई हेल्प के लिए कुछ करता है, तो उनके रखने के बाद वहाँ से मुझे कॉल आती है। उनके चले जाने के बाद मैं मास्क पहनती हूँ, हाथ में ग्लव्स लगाती हूँ, तब मैं वो सामान लेकर के अंदर आती हूँ। इतना प्रिकॉशन मैं ले रही हूँ और इस वजह से भी सोसाइटी भी जो है मेरे मुझे पूरा हेल्प कर रही है और सरकार की तरफ से भी पूरी मदद मिल रही है। और हम लोगों का भी ये काम बचता है कि हम लोग भी अपन जो चीज़ मुझे बताया जा रहा है कि मैं सही समय पर दवा लूँ, सही खाना समय पे लूँ, नींद पूरा लूँ, और वो सब भी हम लोग कर रहे हैं। बेटा भी है जो पहले तो बात नहीं मानता था कि मैं बहुत पीछे लगी रहती थी, गर्म पानी पी लो, काढ़ा पी लो, दवा ले लो, लेकिन अब है कि उसको मैंने बहुत समझाया है, तब वो अब जा कर के आराम से वो स्टीम भी लेता है, काढ़ा भी पी लेता है, गर्म दूध हल्दी भी पी लेता है, जो मैं देती हूँ खाने के लिए वो अच्छे से खा भी लेता है, दवा भी खाता है, और भगवान उसको जल्दी से जल्द ठीक कर दे। तो आज बस इतना ही, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।